गोवर्धन पूजा एक हिंदू त्योहार परिचे गोवर्धन पूजा एक भारतिय त्योहार है जो दिवाली के बाद मनाया जाता है यह दिवाली के बाद दूसरे दिन मनाया जाता है यह ज्यादा तर राष्टर के उत्तरी हिस्से में मनाया जाता है इसे अन्नकूट पूजा के साथ साथ गोवर्धन पूजा के रूप में भी जाना जाता है गोवर्धन पूजा कैसे मनाया जाती है इस अवसर पर हर वर्ष लोग इस दिन को बहुत उत्साह के साथ मनाते है देवी अन्न पूडा को प्रभावित करने के लिए बढ़ों के साथ साथ बच्चे भी जल्दी स्नान कर लेते हैं और इस दिन 56 से भी अधिक प्रकार के विभिन व्यंजन बनाये जाते हैं लोग पवित्र गाय माता की पूजा करते हैं और इस दिन को मनाते हैं जब गोवर्धन परवत को बचाया गया था तो लोगों ने खुशी जताई की उनके भोजन का श्रोत बच गया है और श्रद्धांजली के रूप में लोग भोजन की देवी यानि मा अनपुडा को विभिन प्रकार की खाद्य सामगरी प्रदान करते हैं गोवर्धन पूजा में क्या है खास गोवर्धन पूजा हमें बहुत सी चीजें सिखाता है और उसमें सबसे पहली चीज है हमेशा वही करना जो सही हो और भगवान किसी भी कीमत पर हमेशा आपकी मदद करेंगे हमें हमेशा अपने आउसरों का जश्न मनाना चाहिए और यह मानिता है कि हमें इस दिन खुश होना चाहिए क्योंकि जो लोग त्योहार के दिन दुखी होंगे वे पूरे वर्ष दुखी रहते हैं जबकि जो लोग इस दिन खुश रहेंगे वे वर्ष भर खुश रहते हैं निशकर्श सभी भारती त्योहार अपने अपने तरीके से अनूठे हैं हम इसे एक जुट होकर मनाते हैं और अपनी परंपरा को हमेशा अपने नौजवानों तक पहुचाते हैं हम सभी इन विशेश आउसरों पर इकठा होते हैं और पर्व को एक साथ मनाते हैं हम भोजन साजा करते हैं और अपने नए नए कपड़े दूसरों को दिखाते हैं यह सब पोड रूप से जीवन को जीने के बारे में है और उच्छों इसका माध्यम है पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इसे लाइक कर दीजे और दोस्तों में सेर कर दीजे और अपने सुझाओं फटाफट कॉमेंट बॉक्स में लिख करके हमें जरूर बता दीजे और प्लीज चैनल को सब्क्राइब कर लिजे और बेल आइकन पे भी जरूर क्लिक कर दीजे ताके आने वाले सभी वीडियोज के अपलोड्स आपको पता चलती रहें बाई बाई